हेलो एवरीवन, Ujjwala Kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज Ujjwala Kitchen में बनने वाली है दही की फुल्का रोटी। तो दही की फुल्का वाली रोटी बनाने के लिए मैंने दही लिया और एक कटो एक कटोरी दही लिए, एक कटोरी आटे लिए हैं। जैसे मेजरमेंट वाले कप से आप एक एक कप करके ले सकते हैं। तो उसके बाद इसमें हम दही ऐड करेंगे। मैंने पानी भी ले लिया था एक कटोरी मेजरमेंट वाले कप से, बट आप चाहें तो पानी इसमें अगर ऐड हो तो ही ऐड करें, डालें, नहीं तो पानी की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। दही ही सारी आटे को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले, गूंथने में मदद कर देगी। तो ये देखिए मैंने एक कटोरी मेजरमेंट वाले आटे लिए, तो वो आटे इस तरीके से दही में जब गूंथेंगे, अगर आपको आटे की थोड़ी सी भी ज़रूरत पड़ेगी तो आप अलग से भी ले सकते हैं। तो इसे लेने के बाद इसे गूंथने का प्रोसेस बहुत ही अच्छे से करना पड़ेगा, क्योंकि आटे जब हमारे अच्छे से गूंथे रहेंगे तभी जाके हमारी रोटियां फुल्का वाली बहुत ही अच्छी बनती हैं और फूली फूली सी बनती हैं। तो ये देखिए आटे का प्रोसेस आपको ध्यान से देखिएगा कि आटे को बहुत ही ज़्यादा मलना है। तो पानी को मैं एक साइड कर दूंगी, आटे को भी एक साइड कर दी। बस इतने ही आटे में हमारी एक लोगों के लिए फर्स्ट क्लास रोटियां बनके रेडी हो जाएंगी। तो ये रोटियां बनाने के लिए आटे के प्रोसेस को एकदम मसल मसल के आटे को गूँथ लेना है। बिल्कुल भी इस तरीके से गूँथें ताकि हमारी रोटियां बहुत ही मुलायम और अच्छी सी बने और कलर भी इसका अच्छा आए। क्योंकि जब आटे अच्छे से गूँथे रहते हैं, ना ही इसमें आशीर्वाद वाला आटा है, ना ही कौन मार्केट का कोई भी आटा नहीं, घर का देसी गेहूं जो गांव में होते हैं वैसी उसी गेहूं के ये आटे हैं। और इसकी लोइयां करके मैं बना के आपको दिखाती हूँ कि कितने बढ़िया रोटियां बनी थी। तो ये देखिए इसमें मैंने पानी एक बूंद भी पानी मैंने लिया नहीं लिया है, केवल दही का इस्तेमाल किया है। कोई जान ही नहीं पाएगा कि इसमें मैंने दही ऐड किया है। हल्का सा खट्टापन अगर खट्टी वाली दही हो तो आता है, बट ये दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं थी। तो ये रोटियां मैं इस तरीके से लोइयां सारी अलग अलग कर दूंगी ताकि हमारी रोटियां बनाने में आसानी हो जाए, फटाफट बन के रेडी हो जाए। तो ये देखिए आटे लगा के मैं चौके पे सेम उसी तरीके से रोटी की तरह लोइयां कर लूँगी। लोइयां करने के बाद इसे बेलना है, बेलन की सहायता से बेलना है। बेलन में भी कुछ नहीं लगाना है, चौके में भी कुछ नहीं, बट इस तरीके से बेलें कि हमारी रोटियां बिल्कुल गोल सी बने। कितने लोगों को बनाने नहीं आता है तो आप चाहें तो गोल वाली अगर थाली हो तो गोल सा बनाने के लिए गोल वाली थाली से कट कर सकते हैं। तो बट मेरी रोटियां गोल सी बन गई थी। इसे तवे पे ऐड की। तवे पे ऐड करने के बाद एक साइड का अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन टाइप दिखने लगे, थोड़ा सा बूंदा बूंदी टाइप दिखने लगता है तो रोटियां फर्स्ट क्लास बनती हैं। तो इस तरीके से थोड़ा सा जब दिखने लगे कि हमारी रोटियां दिख रहा है ना, थोड़ा थोड़ा फुली फुली दिखती हैं, तो हमारी एक साइड की रोटियां हल्की सी हो गई होती हैं। तो इसे हम दोबारा पलट देते हैं। पलटने के बाद दूसरी साइड का भी इस तरीके से, अगर साइड का पोर्शन ना हो तो इस तरीके से दबाते हुए हमें रोटियां फर्स्ट क्लास सी बनाने के लिए इस तरीके से बनाएं। यकीन मानिए मेरी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करिए। इन रोटियों के लिए रोटियां बनाएं और मेहमान भी बहुत ही पसंद करेंगे। तो ये रोटियां, पहली रोटी मेरी बन के बिल्कुल भी अच्छे से रेडी हो गई थी। तो फुलके वाली रोटियां बनाने के लिए तो इस तरीके से फूली वाली रोटियां बनाने के लिए, जैसे कि रुमाली रोटियां बनाने के लिए हमें रुमाल की ज़रूरत पड़ेगी। तो रुमाल में क्यों रोटियां रखी जाती हैं ये मैं आपको बताती हूँ कि इन कपड़ों में रोटियां अगर रखें तो रोटियों का जो भी थोड़ा बहुत पानी आता है वो अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेते हैं और रोटियां हमारी गर्म पड़ी रहती हैं। तो कपड़े में रोटियां इसीलिए रखने से थोड़ी सी गरम गरम सी रोटियां पड़ी रहती हैं। दूसरी भी फुल्का वाली रोटियां हमारी फूलने के लिए तैयार हो गई और इसे हम इसके हाथों से ऐसे मड़ोड़ लेंगे और ये सारी रोटियां हमारी इस तरीके से बन जाएंगी। तो बनने के बाद मैं पूरी रोटियां आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से मेरी पूरी रोटियां बहुत ही देखने में बहुत ही सुंदर लग रही थी और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा सा आया था। कोई भी यकीन नहीं कर पाएगा ये मैं केवल दही और आटे से बनाई हूँ, पानी का बिल्कुल भी सेवन नहीं की थी और ये बहुत ही बढ़िया सी बनी थी। यकीन मानिए आपके घर में अगर मेहमान आए तो इस तरीके से ज़रूर बना के एक बार खिलाएं। तो मेरे वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और मेरी रेसिपी नई नई आए आपके पास नोटिफिकेशन आए तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करिए। अगली वीडियो में फिर से कुछ नया लेके आती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।